वर्ष 2015 के दौरान जीवन की कुछ महत्वपूर्ण योजनाओं को सफल बनाने के लिए आप उत्सुक होंगे। अपना समय बड़े ही परिश्रम और संकल्प के साथ समर्पित करें ताकि अपने कार्य में आप पूर्ण रूप से सफलता प्राप्त कर सकें। आपके जीवन में कुछ परिवर्तन भी आ सकते हैं, किंतु सावधान रहें कि आप अपने परिवार और मित्रों के लिए पर्याप्त समय निकालें जो आपके लिए अधिक महत्व रखते हों। आप अपने जीवन के कई कार्यों और लक्ष्यों को गंभीरता से लें और फिर उसके अनुसार ही उचित कार्य करें। व्यवसायिक जीवन में और आपके निजी जीवन में अधिक परिश्रम होगा। आप कोई ऐसा संकल्प लें कि परिश्रम करने के बाद आपको उचित लाभ प्राप्त हो सके और आप कोई अकारणवश किसी खतरे में न पड़ें। यदि आप किसी भी व्यापार में हैं तो आपको अधिक लाभ होगा। आपके नए-नए संबंध बनने के भी आसार हैं। व्यवसायिक जीवन बड़ा ही महत्वपूर्ण होगा, जिसमें आपको लाभ प्राप्त होगा और आपको आराम करने की भी आवश्यकता होगी। कार्य क्षेत्र में आपके अपने सहकर्मियों और अधिकारियों के साथ अच्छे संबंध बनेंगे। आपकी कीर्ति और छवि बढ़ने की पूरी उम्मीद है। आपको अपने बड़ों से पूर्ण मार्गदर्शन और प्रेरणा लेनी चाहिए ताकि उनके आशीर्वाद से आप प्रगति कर सकें। इस वर्ष 2015 में आपके प्रेम संबंध पिछले वर्षों से अधिक अच्छे, मनोरंजक और रोमांचक होंगे। विनम्रता और शीतलता से संबंध रखें। किसी भी प्रकार के छल और निष्कपटता से बचें। अपने जीवन साथी की इच्छाओं के प्रति संवेदनशील रहें। कुछ वर्षों से सोची हुई इच्छा पूर्ण होने की संभावना है। अपनी कुछ गलत सोचों को भी दूर रखें। अपने जीवन साथी के विचारों को जानें और संतुष्ट होने की कोशिश करें, क्योंकि किसी गलतफहमी की वजह से आप परेशानी में भी पड़ सकते हैं। इस वर्ष वित्तीय कुछ समस्याएं सामने आएंगी। अधिक आय तो होगी, परंतु खर्चे भी अधिक होंगे, इसीलिए बचत होने की कम संभावना है। आपको बड़ी ही सावधानी से कार्य करना होगा। समस्याओं से निपटने के लिए अपने व्यय पर पूरा ध्यान रखें और उसका मूल्यांकन करते हुए यह देखें कि कहाँ पर खर्च को कम किया जा सकता है और इस प्रकार से धन बचाया जा सकता है। खरीदारी और मनचाही वस्तुओं की इच्छाओं से दूर रहना होगा। इस वर्ष 2015 में बृहस्पति देव की अच्छी दशा के कारण वर्ष के आखिरी में वित्तीय दशा के कुछ अच्छे संदेश मिलने की उम्मीद की जा सकती है।
वर्ष के प्रथम तीन महीनों में आप प्रसन्नचित्त रहेंगे। इस वर्ष आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा। वर्ष के मध्यांतर में आपको कुछ थकान और स्वास्थ्य के बिगड़ने के आसार हो सकते हैं। अधिक कार्य आपको परेशान कर सकता है, इसीलिए स्वास्थ्य की दृष्टि से सावधानी की आवश्यकता होगी। वर्ष के अंत में आप ठीक-ठाक रहेंगे और आपको आनंद के पर्याप्त अवसर मिलते रहेंगे। आपको संकल्पीय और परिश्रमीय गतिविधियां नए मार्ग पर ले जा सकती हैं। आपका वर्ष 2015 अधिक सुखद रहने वाला है, क्योंकि भविष्यफल 2015 के हिसाब से इस वर्ष अधिकांश ग्रह आपका साथ देते हुए नजर आ रहे हैं। शनिदेव की स्थिति कुछ इस प्रकार है कि कभी-कभी बीच-बीच में आपके जीवन में कुछ नकारात्मक बातें हो सकती हैं, मगर परिवार और मित्रों में सुख, वैभव और शांति बनी रहने की संभावना है। वैवाहिक जीवन के प्रथम भाव में शनिदेव के कारण कुछ असंतुष्टि रह सकती है और साथ-साथ कुछ स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां भी हो सकती हैं। राशिफल 2015 के अनुसार आपका कार्यक्षेत्र अच्छा रहेगा। आर्थिक स्थिति भी बेहतर होने की संभावना है। विद्यार्थियों को परिश्रम करने की ज़रूरत होगी और जो कार्यक्षेत्र में हैं उनके लिए यह वर्ष का दूसरा भाग बहुत अच्छा सिद्ध होगा। वृश्चिक राशि के तमाम लोगों को मांस, मदिरा और नशीली चीज़ों से सावधान रहने की ज़रूरत होगी। पशुओं की सेवा करने से लाभ मिलेगा। शनिदेव ग्रह की पूजा करने से भी आपको लाभ की प्राप्ति होगी। Askganesha के सभी ग्राहकों को हमारा सहृदय धन्यवाद है और हम आपके उज्जवल एवं सुखमय भविष्य की कामना करते हैं। हम आपको यह भी विश्वास दिलाते हैं कि भविष्य में भी आपको सटीक एवं उच्चतम सेवाएं प्रदान करते रहेंगे।